बहू जी मम्मी जी, नहीं कि बारीक बारीक प्याज काट दियो, प्याज के पराठे बनाने हैं। मम्मी मुझसे ये प्याज बारीक बारीक कटती नहीं है। बस काम चोरी के बहाने करा लो। अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। चल एक काम कर, फिर तू लच्छेदार काट दे। मैं तुझे बताती हूँ आज लच्छेदार प्याज से बनने वाले बहुत ही स्वादिष्ट पराठे, आज वो खा के देखियो तू। अरे वाह, हाँ मैं लच्छेदार काट देती हूँ। तो आपको भी आता है आलस बारीक बारीक प्याज काटने में, लेकिन करता है प्याज के पराठे खाने का मन, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
तो इसके लिए मैंने यहाँ ये एक कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाला है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें धीरे-धीरे पानी डालकर इसे एकदम सॉफ्ट डो इसका तैयार कर लेंगे। कुछ इस तरह से हमें एकदम इसका सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। मैं इसके ऊपर थोड़ा सा Oil लगाकर इसे मल लिया है जिससे कि हमारा सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद मैंने अनियन को कुछ इस तरह से लच्छे में काटा है और धनिए की पत्ती को भी साफ करके काट लिया है। इसके बाद मैं अपना आटा देख रही हूँ। देखें फ्रेंड्स, ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है। इसे थोड़ा सा और मलेंगे जिससे ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इसका एक छोटा पोर्शन लेंगे, उसे हम राउंड करेंगे। सूखे आटे की मदद से हम इसे एकदम पतला बेल लेंगे, जैसे हम सादा रोटी या पराठे को बेलते हैं। फ्रेंड्स, कैसी लग रही है मेरी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और मेरे साथ एंड तक बने रहें। तो देखें, मैंने एकदम पतला इसे बेल लिया है। इसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच Oil डाल रही हूँ, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच Chaat Masala और थोड़ा सा जीरा डालकर इसे अच्छे से अपने परांठे के ऊपर स्प्रेड कर लूँगी। इसके बाद कुछ इस तरह से हमें इसकी एकदम पतली पतली स्ट्रिप कट कर लेनी है चाकू की मदद से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो एकदम पतली पतली स्ट्रिप हमें इसकी कट करनी है। उसके बाद हम कुछ इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेंगे। तो मेरा फोल्ड हो चुका है। इसे अच्छे से प्रेस कर कर चिपका दें। अब इसे हम करेंगे रोल, कुछ इस तरह से जैसा आप देख रहे हैं। इसे अच्छे से रोल करें टाइटली और इसके कॉर्नर को नीचे से चिपकाकर थोड़ा सा प्रेस कर दें। इसके बाद जो मैंने प्याज और धनिया को काट के रखा था उसे अच्छे से प्रेस करके हम अपने डो के ऊपर लगा देंगे। इसी तरह से मैंने यहाँ पर दो तैयार कर लिए हैं। अब इसके बाद हम इसे बेलेंगे। उससे पहले हम थोड़ा सा आटा और अपने धनिया और प्याज के पीसेस को अपने चकले पर डालेंगे। फिर उसके बाद अपने डो को रखकर इसे अच्छे से बेल लेंगे। हम यहाँ पर इसे बहुत पतला नहीं बेलना है, इसे आराम आराम से हल्के हाथ से बेल लें। तो फ्रेंड्स देखें, और जो हमारी प्याज अलग निकल रही है आप उसकी चिंता ना करें। आप चाहें तो उसे हटा सकते हैं और चाहें तो इस पराठे के ऊपर ही दोबारा से लगा सकते हैं। तो देखें फ्रेंड्स, मेरा ये अच्छे से बेल गया है ऊपर नीचे से। अब मैंने एक तवा तभी गर्म करने रख दिया था। इसके ऊपर मैं अपना paratha डालकर इसे अच्छी तरह से दोनों तरफ से सेक लूंगी। तो इसे अच्छे से घी में सेकें। घी से ही इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत क्रिस्पी बनकर ये तैयार होता है। तो इसे अलटते पलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छी तरह से सेक लें। तो फ्रेंड्स देखें, मेरा एकदम क्रिस्पी लच्छेदार लच्छे वाली प्याज से ये paratha बनकर एकदम तैयार हो चुका है।
और ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे अपनी एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहें इसे दही के साथ, चटनी के साथ, बटर के साथ इंजॉय करें। तो देखें मैंने यहाँ पर ये थोड़ा सा बटर लिया है, इसे मैं अपने पराठे के ऊपर कर दे रही हूँ। तो ये मेरा paratha एकदम क्रिस्पी टेस्टी बनकर तैयार हो चुका है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं। तो इस पराठे को अब आप इंजॉय करें।
हाँ तो कैसे लगे हैं जी प्याज के पराठे, कमेंट करके ज़रूर बताइयो। और कैसी लगे हमारी सास बहू की जोड़ी वो भी बताइयो। कोई शिकायत हो मुँह से या बहू से तो वो भी बताइयो कमेंट करके। और वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, अपने रिश्तेदारों को, नातेदारों को सबको भेजो, चैनल को सब्सक्राइब करो। राधे राधे।